Hello friends, welcome to Priyansh academy. आज के हमारे इस लेसन में हम संविधान के भाग एक के बारे में देखेंगे, अनुच्छेद एक से चार के बारे में पढ़ेंगे, नए राज्यों के निर्माण की जो प्रोसीजर है वो देखेंगे, राज्यों का पुनर्गठन और राज्य पुनर्गठन आयोग के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद में नए बने सभी राज्य और संविधान संशोधन से बनने वाले राज्यों के बारे में आज के हमारे इस लेसन में देखेंगे। सबसे पहले हमारे पास में भाग एक, भारत संघ व उसका राज्य क्षेत्र। तो जो संविधान का आर्टिकल एक है, अनुच्छेद एक है, वो क्या कहते हैं? भारत राज्यों का संघ है। तो यहाँ पे राज्यों का संघ से मतलब है कि जो भारत संघ है उसमें सिर्फ इन्होंने राज्य को लिया है कि केवल राज्य शामिल है। जो भारत संघ है उसमें सिर्फ राज्यों को शामिल किया गया है। संघ क्षेत्र का, संघ का जो राज्य क्षेत्र है उसका क्या मतलब है देखिए, पहले पहले तो राज्यों के रूप में कि जितने भी स्टेट्स हैं वो हमारा क्षेत्र हो गया। उसके बाद में संघ राज्य क्षेत्र यानी कि केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है, वो भारत का क्षेत्र हो गया। और जो तीसरा है वो अन्य अर्जित क्षेत्र है। अब यहाँ पे दो चीज़ें तो आपको समझ में आ गई होंगी कि राज्य जैसे राजस्थान है, हरियाणा है, यूपी, बिहार, ये सारे। संघ राज्य क्षेत्र चंडीगढ़ है, लक्षद्वीप है, ये। अन्य क्षेत्र क्या होते हैं? अन्य क्षेत्र से हमारा मतलब है कि ऐसे क्षेत्र जो हमने बाद में अर्जित किए। अब भाई हमने बाद में कौन से अर्जित किए हैं? तो बाद में देखिए जो 1947 में भारत को आज़ादी मिली थी वो सिर्फ हमें ब्रिटेन से आज़ादी मिली थी। उसके बाद में कुछ हमारे जो एरिया थे वो फ्रांस के अधीन थे, कुछ हमारे एरिया थे वो पुर्तगाल के अधीन थे। तो जो इनसे हमने बाद में लिया, हमने इसको अर्जित क्षेत्र माना है, ठीक है। अब इसके बाद में है आर्टिकल दो। तो आर्टिकल दो में देखिए क्या है। आर्टिकल दो में है नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना भारत में। अच्छा, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जो हमने अभी पढ़ा अर्जित क्षेत्र, तो अगर हम किसी विदेश से या बाहर से, जो अभी का भौगोलिक भारत का क्षेत्र है उसके बाहर से अगर हम कोई क्षेत्र अर्जित करते हैं तो उसका जो प्रवेश है वो भारत संघ में बताया गया है, ठीक है। तो आर्टिकल दो ऐसे राज्यों के प्रवेश के लिए जो अभी भारत का क्षेत्र नहीं है और हमने उनको किसी से अधिग्रहण किया है, ओके। अब देखते हैं हम अनुच्छेद तीन के बारे में। तो अनुच्छेद तीन में क्या प्रावधान है? नए राज्यों का गठन, क्षेत्र, सीमा व नाम में परिवर्तन। तो आर्टिकल तीन जो है वो भारत को कैसा एकात्मक प्रतिनिधित्व करता है कि भारत जो है एकात्मक संघ है। एकात्मक संघ का मतलब होता है कि केंद्र के पास में शक्तियाँ ज़्यादा होती हैं। तो जो राज्य हैं उनके नाम, सीमा, क्षेत्र में परिवर्तन करने की शक्ति संसद के पास में है कि केवल संसद ये कर सकती है। तो देखिए, नए राज्यों में जो परिवर्तन होते हैं क्षेत्र, सीमा व नाम में, वो किस तरह से होते हैं। सबसे पहले जो ऐसा विधेयक आता है, ठीक है, तो उस विधेयक को राष्ट्रपति की पूर्वानुमति से संसद में पेश किया जाता है। तो सबसे पहले तो हमें क्या चाहिए, राष्ट्रपति की पूर्वानुमति ऐसे विधेयक पे जो किसी राज्य के क्षेत्र में परिवर्तन या नाम में परिवर्तन करने के लिए है। उसके बाद में क्या होगा, उसके बाद में संसद के उसको किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है, राज्यसभा में भी या लोकसभा में भी। इसके बाद में उस संबंधित राज्य को सूचना देनी होगी। जैसे अभी तेलंगाना बनाया जा, बनाया गया था, तो अगर तेलंगाना बनाया गया है तो केंद्र सरकार क्या करेगी, आंध्र प्रदेश को सूचित करेगी कि हम तेलंगाना बना रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि सिर्फ सूचना देना अनिवार्य है, आंध्र प्रदेश की बात मानना या सलाह मानना केंद्र सरकार के लिए जरूरी नहीं होगा। ओके, इसके बाद में संसद के दोनों सदनों में क्या करेंगे, ऐसे विधेयक को साधारण बहुमत से पास कर दिया जाता है और नया राज्य बनकर तैयार। यहाँ से क्या पूछा जा सकता है आपसे, एक तो राष्ट्रपति की पूर्वानुमति जरूरी है, ठीक है, और ऐसे विधेयक सिर्फ संसद के किसी भी सदन में पेश किए जा सकते हैं। दूसरा कि ऐसे विधेयकों के लिए केवल साधारण बहुमत की आवश्यकता होती है, विशेष बहुमत की नहीं। एक और बात कि जो ऐसे विधेयक होते हैं उनको संविधान संशोधन नहीं माना जाता है। ये कहाँ पे लिखा गया है, ये लिखा गया है आर्टिकल चार में कि जो ऐसा संशोधन है उसको तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अधीन संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। तो आगे अब है हमारे पास में राज्यों का पुनर्गठन। सबसे पहले देखिए 1947, उन्नीस सौ सैंतालीस में एस के धर आयोग बनता है। इसको भाषाई प्रांत आयोग भी कहते हैं। इसको किस लिए बनाया गया था कि साहब आप ये बताओ कि जो भाषा के आधार पर नए राज्य बनने चाहिए या नहीं बनने चाहिए। तो इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी 1948 में, और रिपोर्ट में इन्होंने क्या कहा कि जो भाषा के आधार पर मांग है ना, ये तो अनुचित है। होना क्या चाहिए, प्रशासनिक सुविधा, कि प्रशासनिक सुविधा के आधार पर नए राज्य बनाए जा सकते हैं। इसके बाद में जेवीपी समिति बनी। जे से मतलब है जवाहरलाल नेहरू, वी से वल्लभ भाई पटेल और पी से पट्टाभी सीतारमैया। तो ये समिति बनी। इन्होंने भी फिर यही कहा कि हाँ ये गलत है, भाषा के आधार पर नहीं बनाए जा सकते। इसके बाद में क्या होता है, 1953 में आंध्र प्रदेश नया राज्य बनता है। किससे अलग हुआ आंध्र प्रदेश? मद्रास से। क्या डिमांड थी इनकी कि हमारी लैंग्वेज है ना तमिल अलग है और हमारी अलग है, तो हमें नया राज्य बनाना है। ओके, तो इस तरह से मद्रास एक अलग राज्य बनता है। अच्छा, इसका रीजन जो मुख्य जो यहाँ पे आंदोलन करता थे वो थे पोट्टी श्री रामल्लू। पोट्टी श्री रामल्लू ने बावन दिन के लिए अनशन किया था और बाद में इनकी डेथ हो गई थी, ये मर गए थे। तो इनके मरने से यहाँ पे बहुत ज़्यादा हिंसा फैलने लगी, इसलिए नया राज्य बनाना पड़ा। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाषा के आधार पर सबसे पहले बनने वाला राज्य कौन सा था, तो कौन सा था? आंध्र प्रदेश। ओके, अब क्या होता है, 1953 में आंध्र प्रदेश बना दिया जाता है, उसके बाद में राज्य पुनर्गठन आयोग का निर्माण किया जाता है। इसमें कितने सदस्य थे? तीन सदस्य थे। इसके अध्यक्ष तो थे फजल अली, अन्य सदस्य थे के एम पणिक्कर और हृदयनाथ कुंजरू। इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी 30 दिसंबर 1955 को। अपनी रिपोर्ट में इन्होंने क्या कहा कि जो भारत में है, ये जो एबीसीडी वर्ग के जो राज्य है ना, इनको तो ख़त्म कर दिया जाना चाहिए और 16 नए राज्य और तीन संघ शासित प्रदेश बना दिए जाने चाहिए। इसके बाद में राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 आया और इस अधिनियम ने क्या किया, सातवां संविधान संशोधन किया और जो एबीसीडी कैटेगरी थी जो पहले राज्यों की, ए कैटेगरी बी कैटेगरी, इनको तो कर दिया गया खत्म और चौदह राज्य और पाँच केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। यहाँ से आपसे क्या पूछा जा सकता है कि जो राज्य पुनर्गठन आयोग था उसने अपनी रिपोर्ट में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश बनाने की सिफारिश की और अधिनियम में कितने राज्य बनाए गए। तो सातवां संविधान संशोधन के बाद में चौदह राज्य और पाँच केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। ठीक है, अब इसके बाद में हम क्या देखते हैं कि कुछ जो नए राज्य जो बनाए गए थे उनके बारे में देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले है हमारे पास है पांडिचेरी, कि पांडिचेरी को भारत में कैसे मिलाया, क्योंकि इसको 1947 के बाद में मिलाया था और ये उपनिवेश किसका था, फ्रांस का उपनिवेश था। अच्छा, पांडिचेरी के चार भाग हैं, जो चार हैं वो तीन स्टेट्स में फैले हुए हैं। कौन कौन से भाग हैं इसके? एक तो पांडिचेरी है खुद, इसके बाद ये माहे है, यनम है और कराकल है। ये जो चार जिले हैं पांडिचेरी के वो अलग अलग स्टेट्स में फैले हैं। छठवां संघ क्षेत्र इसको बनाया गया। पांच संघ क्षेत्र तो पहले से बन गए थे और इसको ना जो छठवां था इसको छठवां केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। चौदहवां संविधान संशोधन इसके लिए किया गया। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारे पास में गोवा। तो 1961 में ऑपरेशन विजय चलाया गया, किसके लिए? गोवा को आज़ाद कराने के लिए पुर्तगालियों से। गोवा उस टाइम क्या था? पुर्तगालियों का उपनिवेश था। इसको ना सातवें केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया और छप्पनवां संविधान।